हेलो व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट सारा मकसूद। खुदा का कलाम ज़िंदगी बख्शता और रूह की ताज़गी अता करता है।
कैथोलिक टीवी के प्रोग्राम में मैं हूं आपकी host Fairy John. Bible quiz programme का मकसद बच्चों में कलाम मुक़द्दस को पढ़ने का शौक़ पैदा करना और आगाही देना है। आज के इस क्विज़ में हमारे पास Sacred Heart Cathedral High School के बच्चे मौजूद हैं, जिनमें हमारे पास दो टीम्स हैं, टीम ए और टीम बी। तो प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों को आप लोगों की ही भरपूर तालियों में welcome कहती हूँ। बाइबल क्विज़ के प्रोग्राम में तीन राउंड्स होंगे। हर राउंड में पांच सवालात पूछे जाएंगे। जौन सी टीम ज़्यादा दुरुस्त जवाब देगी वो टीम विनर कहलाएगी। आइए हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और टीम ए से आज का पहला सवाल। बाइबल मुक़द्दस की पहली किताब का क्या नाम है?
तकवीन।
टीम ए के लिए भरपूर तालियां। टीम बी से आज का पहला सवाल, लफ्ज़ तकवीन का क्या मतलब है?
पैदाइश तख्लीक।
टीम बी के लिए भरपूर तालियां। पहले राउंड का दूसरा सवाल टीम ए से, पहले दिन खुदा ने क्या खल्क किया?
रोशनी।
टीम ए के लिए भरपूर तालियां। पहले राउंड का दूसरा सवाल टीम बी से, खुदा ने इंसान को किसकी सूरत पे खल्क किया?
अपनी सूरत पर।
वेरी गुड, टीम बी के लिए भरपूर तालियां। पहले राउंड का तीसरा सवाल टीम ए से करेंगे, शेत के माँ बाप कौन थे?
आदम और हवा।
वेरी गुड, टीम ए के लिए तालियां। पहले राउंड का तीसरा सवाल टीम बी से, खुदा ने इंसान को बनाने के बाद उसे कहाँ रखा?
बाग़ अदन में।
वेरी गुड, टीम बी के लिए भी भरपूर तालियां। अब टीम ए से पहले राउंड का चौथा सवाल, खुदा ने सारी मखलूक को का हुक्मरान किसे बनाया?
इंसान को।
वेरी गुड, टीम ए के लिए भरपूर तालियां। टीम बी से पहले राउंड का चौथा सवाल, खुदा ने आदम और हवा को पैदा करने के बाद उन्हें क्या हुक्म दिया?
फलो और बढ़ो और ज़मीन को मामूर महकूम करो।
वेरी गुड, टीम बी के लिए भरपूर तालियां। पहले राउंड का पांचवा और आखिरी सवाल टीम ए से, खुदा ने इंसान को किससे बनाया?
ज़मीन की मट्टी से।
वेरी गुड, टीम ए के लिए भरपूर तालियां।
टीम बी से राउंड ए का आखिरी और पांचवा सवाल करेंगे। खुदा ने औरत को किससे बनाया?
जो पसली जो आदम से निकाली गई थी।
वेरी गुड नाया। टीम बी के लिए भरपूर तालियां। इसी के साथ हमने देखा कि टीम ए और बी ने बहुत अच्छे तरीके से पहला राउंड सर अंजाम दिया और सब बच्चों ने सब क्वेश्चंस बिल्कुल ठीक बताए हैं। इसके लिए अभी दोनों टीम्स अपने लिए खुद तालियां करेंगी। अब हम अपने सेकंड राउंड का आगाज़ करते हैं। सेकंड राउंड का पहला सवाल टीम ए से, खुदा ने कितने दिन में सारी कायनात को बनाया?
छः दिन में।
वेरी गुड, इनके लिए बहुत भरपूर तालियां। सेकंड राउंड का पहला सवाल टीम बी से, खुदा ने सातवें दिन को क्या किया?
खुदा ने सातवें दिन आराम किया और उसे बरकत दे मुकद्दस ठहराया।
आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। टीम बी के लिए भरपूर तालियां। सेकंड राउंड का सेकंड क्वेश्चन टीम ए से, बाग अदन के वस्त में कौन सा दरख्त था?
शजर हयात और नेको बद की पहचान का दरख्त।
वेरी गुड, टीम ए के लिए भरपूर तालियां। सेकंड राउंड का सेकंड क्वेश्चन टीम बी से, तमाम जानदारों के नाम किसने रखे थे?
आदम ने।
आदम ने, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। सेकंड राउंड का थर्ड क्वेश्चन टीम ए से, अदन में बहने वाले दरिया में से निकलने वाले चार दरियाओं के नाम बताएं।
फैसून, जैहून, दजला और फरात।
Very good team A, clapping. Second round का थर्ड क्वेश्चन टीम बी से, तमाम जानदारों में से खुद जिनको खुदा ने बनाया था सबसे मकार जानवर कौन सा था?
सांप।
वेरी गुड, सांप। अब इस राउंड का चौथा सवाल टीम ए से, सांप ने औरत को क्या कहने पर वर्गलाया था?
वो फल खाओ जिससे खुदा ने तुम्हें को खाने से मना किया है।
Very good team A, team A के लिए भरपूर तालियां। दूसरे राउंड का चौथा सवाल टीम बी से, आदम और हवा ने मना किए फल खाने के बाद क्या महसूस किया?
उन्होंने महसूस किया कि वो नंगे हैं।
बिल्कुल ठीक जवाब, टीम बी के लिए तालियां। अब सेकंड राउंड का आखिरी सवाल टीम ए और टीम बी आप दोनों से। पहले टीम ए से, आदम और हवा ने अपने आप को ढांपने के लिए किन पत्तों का इस्तेमाल किया?
अंजीर के पत्तों का।
अंजीर के पत्तों का, बिल्कुल दुरुस्त जवाब।
दूसरे राउंड का आखिरी और पांचवा सवाल टीम बी आपसे। आदम और हवा के लिए खुदा ने किस किस्म के कपड़े बनाए?
चमड़े के।
चमड़े के। वेरी गुड, शाबाश। टीम ए और बी, आप लोगों की बहुत अच्छी तैयारी है और आप लोगों ने इस राउंड के भी तमाम सवालात के दुरुस्त जवाब दिए हैं। अपने लिए एक भरपूर तालियां। अब हम अपने तीसरे राउंड का आगाज़ करते हैं जो कि हमारा आखिरी राउंड है। आखिरी राउंड के पहले सवाल का जवाब देगी टीम ए। आदमी ने अपनी बीवी का नाम हवा क्यों रखा?
क्योंकि वो तमाम जानदारों की माँ है।
वेरी गुड, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। तीसरे और आखिरी राउंड का पहला सवाल करेंगे टीम बी से। खुदा ने ज़मीन पर लानत क्यों भेजी?
क्योंकि इंसान के गुनाह की वजह से।
इंसान के गुनाह की वजह से। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। तीसरे राउंड का दूसरा सवाल टीम ए से। खुदा ने सांप को क्या कहा?
तू मलाउन है।
वेरी गुड, टीम ए के लिए भरपूर तालियां। तीसरे राउंड का दूसरा सवाल टीम बी से। खुदावंद ने आदमी और औरत को बाग से बाहर निकालने के बाद बाग की निगहबानी कैसे की?
एक फरिश्ता के ज़रिए जो हाथ में बर्क फिशां तलवार लेकर खड़ा था।
वेरी गुड, टीम बी के लिए भरपूर तालियां। अब टीम ए से तीसरा सवाल राउंड थ्री का। बाग की किस तरफ फरिश्ता तलवार लेकर खड़ा था?
बाग के मशरिक की तरफ।
बाग के मशरिक की तरफ। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। तीसरे राउंड का तीसरा सवाल टीम बी से करेंगे। आदम और हवा के बेटों के क्या नाम हैं?
काइन, हाबिल और शीत।
वेरी गुड, टीम बी के लिए भी भरपूर तालियां। तीसरे राउंड का चौथा सवाल टीम ए से। काहिन और हाबिल के पेशे क्या थे?
काहिन किसान था और हाबिल चरवाहा था।
टीम ए ने चौथे सवाल का आंसर बिल्कुल दुरुस्त दिया है, इनके लिए भरपूर तालियां। टीम बी से तीसरे राउंड का चौथा सवाल। जब खुदावंद ने काइन से उसके भाई हाबिल के बारे में पूछा तो उसने क्या जवाब दिया?
मैं नहीं जानता, क्या मैं अपने भाई का निगहबान हूँ?
आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, टीम बी के लिए भरपूर तालियां। तीसरे और आखिरी राउंड का आखिरी सवाल टीम ए से। खुदावंद ने काइन की हिफाजत के लिए क्या किया ताकि उसे पाकर कोई मार ना डाले?
उसके माथे पर एक निशान बनाया।
आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, टीम ए के लिए भरपूर तालियां।
टीम बी से तीसरे राउंड का आखिरी सवाल। काइन ने अपने बेटे का नाम क्या रखा?
हनूक।
हनूक बिल्कुल दुरुस्त जवाब। टीम बी के लिए भरपूर तालियां। टीम ए और टीम बी ने तीनों राउंड्स के सारे सवालात के बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिए हैं। आज की हमारी दोनों टीम्स विनर हैं और इन दोनों टीम्स के लिए भरपूर क्लैपिंग्स। अब हम अपने नन्हे बच्चों का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। Sacred Heart Cathedral School ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है और यूं ही हमारे कैथलिक टीवी को, कैथलिक चैनल को देखते रहिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आज के प्रोग्राम को अप्रिशिएट कीजिए। Thank you.